अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब आज है संडे का दिन और हम लोग आए हैं। पहले अपनी गाड़ी में हमने गैस डलवाना था तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि पहले वो साथ चलें, हम गैस डलवाएंगे और उसके बाद मैं जाऊंगी अपनी बेटी को लेके ग्रॉसरी पे, क्योंकि हस्बैंड और बेटा जाएंगे आ, क्लब, उन्होंने वहाँ पे प्ले करना है तो वो क्लब उनको हम छोड़ेंगे और उसके बाद हम, मैं और मेरी बेटी हम दोनों चले जाएंगे जी ग्रॉसरी करने के लिए। तो ग्रॉसरी करने के लिए भी हम लोग, आपको पता है कि मैं वीकली और बाई वीकली ग्रॉसरीज़ करती हूँ। एक वीक में मेरी थोड़ी स्मॉल ग्रॉसरी होती है और बाई वीकली जो मैं ग्रॉसरी करती हूँ मेरी थोड़ी बिग ग्रॉसरी होती है। हर दफ़ा शूट नहीं करती हूँ क्योंकि हर दफ़ा सेम चीज़ें ख़रीदती हूँ, लेकिन मैंने कहा चलो जिस वक्त थोड़ी ज़्यादा चीज़ें लेनी होती हैं या कुछ ऐसा स्पेशल मैं जा रही होती हूँ तो वो मैं फिर उसको शूट करती हूँ कि चलो आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। तो जनाब संडे और सैटरडे भी इतना जल्दी जल्दी गुजर गया। कल आपने देखा मेरा रूटीन क्या था। कल हम लोगों ने घर में बारबेक्यू वगैरह किया था और आज हम लोगों के ये बाहर के काम हैं। मियाँ और बेटा जाएगा जी खेलने के लिए और मैं और मेरी बेटी जाएंगे अपने काम के लिए। और देखिए इधर काली घटाएँ ज़रा चेक करें, मौसम बड़ा ही प्यारा है, बड़ा सुहाना। कल से मौसम बहुत प्यारा हो रहा है और आने वाले पूरे हफ्ते में हमारे पास ऐसे ही मौसम की फोरकास्ट है। तो उम्मीद कर रहे हैं क्रॉस आवर फिंगर्स के मौसम ऐसा ही रहे, क्योंकि बड़ा मज़ा आता है इस तरह के मौसम में। इवन ग्रॉसरी पे भी जाना एक फ़न लगता है कि आप ग्रॉसरी जा रहे हैं इतने खूबसूरत मौसम में, और मुझे तो सख्त रेन में ड्राइव करना बहुत अच्छा लगता है। अभी जैसे मैं यहाँ से फ्री हो जाऊँगी, अब आप जैसे कि मैंने आपको बताया बेटी मेरे साथ नहीं है, पहले हस्बैंड को लेके जाऊँगी घर, घर से लेंगे बेटे को, फिर हम जाएंगे क्लब, क्लब में इनको करूँगी ड्रॉप, ड्रॉप करने के बाद फिर मैं जाऊँगी अपनी बेटी को पिकअप करूँगी, बेटी को पिकअप करके हम लोग चले जाएंगे जी ग्रॉसरी करने के लिए। तो फाइनली जी ये सारे काम करने के बाद मैं आ गई हूँ स्टोर और मैंने ग्रॉसरी स्टार्ट कर दी है। और आपको ऑलरेडी पता है कि मैं क्या क्या चीज़ें ख़रीदती हूँ, तो इसलिए बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं बता रही हूँ। तो अभी एक स्टोर से हम ऑलमोस्ट डन होने वाले हैं। मैंने ज़रूरत की सारी चीज़ें ले ली हैं क्योंकि इस दफ़ा मेरी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ज़्यादा ख़त्म हो रहे थे, मुझे वो ज़्यादा चाहिए हैं। कुछ बच्चों के स्नैक्स वगैरह ऑलरेडी मेरे पास पड़े हैं, कुछ मुझे नट्स लेने हैं, इस तरह की चीज़ें मुझे इस दफ़ा वो ज़्यादा चाहिए। तो बस जनाब ग्रॉसरी चल रही है, ग्रॉसरी चलती रहती है और ये इतना एक ऑन गोइंग प्रोसेस है जो कि कभी आपकी LIFE से ख़त्म ही नहीं होता। कभी घर में कुछ ख़त्म है तो कभी कुछ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं बहुत कम ऐसा होता है कि मैं कोई चीज़ें भूल जाऊँ या मेरे घर में कोई चीज़ ख़त्म हो जाए। मैं क्या करती हूँ जी, मैं हमेशा चीज़ें एक्स्ट्रा ख़रीद के अपने घर में रखती हूँ कि अगर कोई चीज़ ख़त्म हो जाती है तो मुझे उसके लिए फ़ौरन से भागना नहीं पड़ता। तो ये रूटीन मेरी हमेशा से है, मैंने अपनी अम्मी को भी ऐसे ही देखा तो मैं उन्हीं के तरीक़ा को फ़ॉलो करती हूँ कि जो घर में एक्स्ट्रा चीज़ें होनी चाहिए तो उसके लिए आपको ये ज़रूरी होता है कि आप बाकायदगी से जाएँ, आपके ज़हन में हर चीज़ हो कि आपने क्या ख़रीदना है क्या नहीं ख़रीदना।
अदरवाइज़ आपको फिर चीज़ें भूल जाती हैं। लेकिन आपको मज़े की एक और बात बताऊँ कि मैंने कभी भी शॉपिंग लिस्ट नहीं बनाई है, इसलिए <laughs> मुझे कभी कभी ऐसी चीज़ होती है जो मैं भूल भी जाती हूँ। तो फिर मेरे हस्बैंड कहते हैं तो तुम लिख क्यों नहीं लेती हो? तो मैं उनको बोलती नहीं नहीं, मुझे याद रहती हैं सब चीज़ें। लेकिन जब मैं वापस आती हूँ ग्रॉसरी करके, अगर मैं कुछ भूल जाऊँ तो कहते थे, देखा मैंने बोला था कि तुम रख लो, उसको लिख के रख लो अपनी नोट्स में कि तुम्हें क्या क्या लेना है। तो कभी कभी ऐसा करती हूँ, जिस तरह आज मुझे अब मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला था कि उनको कुछ उनका सामान लाइक उनको आफ्टर शेव लोशन चाहिए था और एक दो चीज़ें और, तो वो मैंने ऑलरेडी अपने बेटे को भी याद करवाई, बेटी को भी। अगर मैं भूल जाऊँ तो मुझे याद करवाना कि मैं वो सब चीज़ें उठा लूँ। तो ग्रॉसरी हो चुकी है दूसरे स्टोर से भी डन, यहाँ से निकलेंगे और उसके बाद जाएंगे सीधा घर। लेकिन घर जाते जाने से पहले मुझे कॉल आ गई थी मेरे हस्बैंड की और मेरे बेटे की कि मुझे उनको लेने नहीं जाना, वो बाय वॉक आ रहे हैं जी क्लब से, और तकरीबन सात आठ किलोमीटर की वॉक है, कोई छोटी वॉक नहीं है। तो मैंने ये सोचा कि जाती हूँ उनको सरप्राइज़ देती हूँ कि उनको पिकअप करते हैं। हम लोग इतनी ड्राइव करके गए, लेकिन उनको रोड पे साइड पे हमने गाड़ी को पार्क भी किया कि आके बैठ जाओ, लेकिन वो नहीं बैठे। और ज़रा चेक करें ये मौसम देखें, ये मैं बाहर जब अंदर से आई हूँ ग्रॉसरी करके तो ज़रा मौसम चेक करें क्या मौसम हो रहा है। और इस मौसम में मैं करूँगी ड्राइव तो बड़ा ही मज़ा आने वाला है। अब जी सारे काम कर कर के अब मैं आ गई हूँ घर और ये चीज़ें मैंने रख दी हैं फ्लोर पे। अभी इनको मैं बाहर निकालूंगी, उससे पहले मैंने कहा आपको दिखा दूँ कि किस तरीके से मैं ग्रॉसरी जाती हूँ, घर में किस तरह का मेस बनता है, क्योंकि मैं क्लीनिंग करके जाती हूँ। इवन then जब घर आते हैं तो ये पूरा घर दोबारा से मेस हो जाता है। तो ये सब चीज़ें मैंने यहाँ पे ला के रख दी हैं और अभी इसको मैं बाहर निकालूंगी और आपको जल्दी से एक Grocery Haul दे दूँगी। तो ये है जी सारी की सारी ग्रॉसरी जो मैं आज ख़रीद के लेके आई हूँ, हमेशा की तरह सेम जगह पे रख दी है मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। तो जल्दी से आपको बताती हूँ कि आज मैंने क्या क्या ख़रीदा है। अभी कुछ चीज़ें मैंने कल जाना है जी, कॉस्को एक और स्टोर है, वहाँ पे मैंने जाना है, ब्रेड्स, एग्स और इस तरह की चीज़ें मुझे उधर से लेनी है, वो मैं आपको कल दिखाऊंगी। तो सबसे पहले जी सिलांट्रो तकरीबन तीन चार बंचेज़ मैंने लिए हैं, फिर मैंने पालक ले ली है, पालक की गठियाँ हैं, फिर मैंने ग्रीन पेपर, ये आपको पता है मुझे सैलड में भी अच्छे लगते हैं और मुझे ये पिज़्ज़ा के ऊपर भी अच्छे लगते हैं। एप्पल्स हैं जी, रॉयल गाला हम लोग खाते हैं। क्या ज़रा आप एप्पल की शक्ल देखें, दिल नहीं करता कि इसको ये लगता है कि डेकोरेशन है, लाइक ये रियल एप्पल्स नहीं है, बहुत शाइनी, बड़े खूबसूरत। स्ट्रॉबेरीज़ हैं, अदरक है जी, दो मैंने पैक्स लिए हैं, क्यूकम्बर, मिनी क्यूकम्बर्स मेरी बेटी शौक से खाती है, बनानाज हैं, टोमेटोज़ हैं, मैंगोज़ ले लिए हैं, चेरीज़ के दो बड़े बड़े पैक्स लिए हैं। अभी मैं और भी लूँगी क्योंकि ये चेरीज़ मेरे घर में एक आध दिन ही चलेंगी, फिर मुझे और लानी पड़ेंगी। मैं बहुत ज़्यादा स्टफ़ नहीं लेती क्योंकि फिर रखने की जगह नहीं होती। बर्गर्स हैं जी, कुछ मैंने चिकन नगेट्स लिए हैं, दूध है, थोड़ी योगर्ट है, ये मैंने आफ्टर शेव आपको जो बताया था याद रखा है। नट्स मुझे चाहिए थे, बादाम वो ले लिए हैं जी, फ्रेश क्रीम है और ये मैं हमेशा फ्रीज़ करके रखती हूँ कि अगर कोई मेहमान है तो जल्दी से कोई चीज़ बना लो। कुछ बच्चों की कैंडीज़ हैं, मैंने श्रीराचा सॉस ली है, ये जी वनीला मिल्क मेरे बेटे को इस दफ़ा चॉकलेट नहीं चाहिए था तो ये मैंने को दस बारह ख़रीदे हैं। ये बड़ी बॉटल्स होती हैं तो ये वंस अ डे वो पीता है।
साथ में मैंने इवेपोरेटेड मिल्क मियाँ के मेरे हस्बैंड पीते हैं, मैंने आपको बताया था कि वो चाय इसी दूध के पीते हैं तो वो भी आठ दस ले लेते हैं। साथ गोलगप्पे थे और कुछ बच्चों के स्नैक्स हैं, जूसेस, हंड्रेड परसेंट जूसेस जो हम लोग पीते हैं नाश्ते में, जिसके बगैर मेरा नाश्ता तो मुझे हज़म ही नहीं होता। आप यकीन करें, दो दिन से मेरे पास जूस नहीं था तो मुझे नाश्ते का बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा था। मैं जूस के बगैर नाश्ता अब नहीं पीती, बहुत अरसे से ये मेरी आदत हो गई है। मैं केक मिक्सचर लेके आई थी तो ये उसके लिए फ्रॉस्टिंग लेके आए हैं, केक बनाएंगे बच्चे तो आपको वो भी शेयर करूँगी। ग्रेनोला बार्स हैं बच्चों की, और ये जी फ्रूट स्नैक्स, जेली स्नैक्स जिसको बोलते हैं वो हैं, पाँच सात पैक्स वो ले लिए हैं। बच्चों के लिए कुछ चॉकलेट्स लेके आई हूँ, और डबल चॉकलेट ओरियो कुकीज़ मेरा छोटा बेटा शौक से खाता है उसके लिए। और ये मैंने एक नई चीज़ ली है मेथड की, ये वुड के लिए है, और ये मैंने इसके बड़े अच्छे रिव्यूज़ पढ़े हैं, आपके साथ इसका मैं शेयर करूँगी रिव्यू कैसे लगते हैं, फिर आपको मैं बताऊँगी कि ये कैसा है। इसके अगर ये मुझे अच्छा लगेगा तो इसकी कंपनी की मैं और प्रोडक्ट्स लाऊंगी। ये एक्सपेंसिव है लेकिन इसकी मैंने बड़ी तारीफ़ें सुनी है। और कुछ और ग्रेनोला बार्स हैं, चॉकलेट चॉकलेट कुकीज़ हैं, प्रिंगल्स मैं लेके आई हूँ, साथ आइसक्रीम है, और ये सारी चिप्स वगैरह है। और उसके अलावा कुछ जो वेजिटेबल्स, आलू मैं पिछले दो दिन पहले, तीन दिन पहले गई थी तो एक आलू का बड़ा पैक ट्वेंटी पाउंड्स का मुझे डील पे मिला था तो मैंने वो उठा लिया था, इसलिए आलू नहीं ख़रीदे, आलू पड़े हैं। और प्याज़ों का एक बड़ा पैक है पड़ा हुआ यहाँ पे, आपको दिखाती हूँ फ्लोर पे। जूसेस, कोल्ड ड्रिंक्स और पानी, वो मेरी बेटी ने आधी चीज़ें पहले समेट दी हैं और आधी उधर पड़ी हैं अभी डोर स्टेप्स के पास, तो बस वो हम रख देंगे। तो ये था जी आज की ग्रॉसरी का हॉल। ये सारी चीज़ें मैंने आज ख़रीदी हैं। थक गई हूँ बहुत ज़्यादा, अभी इनको समेटूंगी, समेटने के बाद फिर कुछ करते हैं। तो जी समेटा अभी नहीं है, सब चीज़ें ऐसी ही पड़ी हैं। और अभी बेटे का दिल कर पड़ा है जी पानी पूड़ी खाने पे, तो मैंने कहा चलो बनाते हैं, जल्दी जल्दी खा लेते हैं। तो अभी ये मैंने आपको बताया था कि मेरे बेटे की, छोटे बेटे की टीचर ने आना था घर पे, और वो आई और उसने मेरे बेटे को ये गिफ्ट्स दिए हैं, और मैं आपको दिखाती हूँ कि उसने क्या क्या दिया। कुछ मेरे बेटे की पिक्चर्स थी, एक कुछ कार्ड्स बना के लाई थी, कुछ खाने पीने की चीज़ें थी और बड़ी अच्छी थी। अभी मैं आपको सुनाती हूँ कि उसने उस कार्ड में क्या लिखा है। बड़ी प्यारी प्यारी बातें लिखी थी। अभी आप मेरे बेटे की ज़ुबानी सुनेंगे क्योंकि उसमें मैंने वॉइस ओवर नहीं किया। आप सुनें, आपको कैसी लगती हैं फिर मुझे आप बताइएगा, क्योंकि बच्चे बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं इस तरह की सिचुएशन में जब टीचर्स घर पे आ जाती हैं, और इतने अरसे के बाद उनको देखना बड़ा ही इमोशनल था। टीचर का गुड बाय कहना, बच्चों का भी लाइक उनकी फीलिंग्स बड़ी डिफरेंट हो रही थी। तो मैं अभी आपके साथ शेयर करती हूँ कि टीचर ने कार्ड में क्या क्या लिखा है। और देखिए उसने पूरी ट्वेंटी ट्वेंटी की पूरी की पूरी एक लिस्ट से बना के दी, क्या करना है क्या नहीं करना, आप अपने लिए गोल सेट करें, आपकी LIFE आगे कैसी होनी चाहिए, आप घर में कैसे टाइम गुजार रहे हैं। तो ये काफ़ी डिटेल चीज़ें थी। टीचर ने बहुत मेहनत की है और जिसको मैं रियली रियली हम अप्रिशिएट करते हैं। और बड़ा अच्छा लगा उनका घर आना, क्योंकि
To Mikael, congratulations for a great year. It has been lovely to teach you grade 5. You have a cool sense of humor. You are smart, kind, artistic, and friendly. Best wishes for your future, Miss Overing.
तो जी आपने सुन लिया कि क्या लिखा था वो टीचर ने मेरे बेटे के लिए, बहुत अच्छा था, बड़ी मज़े की बातें थी। और अब टाइम है जी खाने का, और आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि लेफ़्ट ओवर फूड को आप किस तरह प्रेजेंटेबल बना के अपने फैमिली को एज अ बफ़े आप उसको सर्व कर सकते हैं। तो मटर पुलाव बन रहा है जी सिंपल, वो भी मेरे इंस्टेंट पॉट में, उसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे मौजूद है। मैं बना रही हूँ मटर pulao in the Instant Pot, very simple very easy. और इसके साथ मैं भी आपको दिखाती हूँ कि मैंने किस तरह से लेफ़्ट ओवर फूड को बफ़े की शक्ल दे के अपनी फैमिली के लिए प्रेजेंटेबल बनाया। तो ये है जी सारा फूड पहले का सालन मैंने बनाया था दो दिन पहले, सालन लेफ़्ट ओवर है, कल का बारबेक्यू, ताज़ा चावल, सलाद, चटनी, सब कुछ वही चीज़ें सिंपल बात देखें बिल्कुल बफ़े की तरह जैसे आपने बड़ा स्पेशल खाना बनाया है। तो अब लेती हूँ आपसे इजाज़त, रखिए मुझे अपनी दुआओं में याद एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें और मिलते हैं कल सेम टाइम पे सेम चैनल पे मेरी एक नई वीडियो के साथ। रखें अपना ख्याल, टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।